हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो आज मैं लेकर आई हूँ एक कप गेहूँ और आधा कप मटर से बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी नाश्ता की रेसिपी, जिसे आप शाम की चाय के साथ, बच्चों के टिफ़िन में और छोटी मोटी भूख के लिए आप इसे बना सकते हैं। झटपट से ये स्नैक्स बन के तैयार हो जाता है और खाने में तो बहुत ही यम्मी और टेस्टी लगता है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मिक्सर का जार ले लेंगे, उसमें डालेंगे आधा कप हरा मटर, फ्रेश मटर। उसके बाद हम इसे सिंपल ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, ये ग्राइंड हो चुका है। नेक्स्ट आप एक फ्राई पैन ले लें और उसे गर्म होने के बाद अब हम उसमें डाल देंगे एक चम्मच तेल। तेल डालने के बाद इसमें डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा और ज़ीरा जैसे ही हल्का सा कड़क जाएगा उसमें डालेंगे एक कटा हुआ प्याज और प्याज को हमें लो फ्लेम तक फ्राई कर लेना है जब तक ये अपना कलर पिंक ना हो जाए। और साथ में ऐड कर देंगे दो हरी मिर्च कटे हुए, वो ऐड करने के बाद इसे हमें फ्राई कर लेना है। एक मिनट हो चुके हैं, प्याज हल्का सा कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे ग्राइंड किए हुए मटर, वो ऐड कर लें और इसे हमें लो फ्लेम तक एक मिनट तक फ्राई कर लेना है, जिससे मटर का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। हमने इसे एक मिनट तक फ्राई कर लिया है। इसमें कोई भी नमक, कोई भी मसाला ऐड नहीं करना है। तो ये बिल्कुल तैयार है। तो चलिए अब नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं। नेक्स्ट स्टेप में हम एक बॉल ले लेंगे, उसमें डालेंगे एक कप गेहूं के आटे और साथ में ऐड करेंगे एक चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा डालने से बहुत क्रिस्पी हो जाता है नाश्ता। साथ में ऐड करेंगे एक चम्मच लाल मिर्च क्रश किया हुआ, नमक, काली मिर्च आधा चम्मच के करीब। साथ में यहाँ पे मैं वाइट तिल यूज़ कर रही हूँ, सफ़ेद तिल से टेस्टी बनता है बहुत नाश्ता। साथ में ऐड कर देंगे हरा धनिया, वो ऐड कर दें। और आप इसमें पानी थोड़ा थोड़ा डालकर एक बैटर तैयार कर लेंगे। हल्की गाढ़ी बैटर आपको इसे तैयार करना है। तो बस थोड़ा सा पानी डालकर हमें इसे मिक्स कर लेना है और आपका एक बैटर बनके तैयार हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छा सा बैटर बनके तैयार हो गया है। बहुत ही इजी नाश्ता है, ज़रूर ट्राई करिएगा। तो बस ये बैटर तैयार हो गया है। तो अब हम इस टाइम पे ऐड कर देंगे फ्राई किए हुए मटर जो हमने भून के रखा था, वो ऐड कर दें और इसे भी बहुत अच्छे से हमें बैटर में मिक्स कर लेना है। और ये बैटर बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो इस बैटर को आप स्टोर करके फ्रिज में दो से तीन दिन रख सकते हैं और जब आपको बनाने का मन करा बस इसे हल्के से तेल में फ्राई कर ले और आपकी क्रिस्पी नाश्ता बनके तैयार हो जाएगी। तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा फ्राई पैन में तेल डाला है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बैटर। तो आप अपने हिसाब से शेप दे सकते हैं। यहाँ पे छोटे-छोटे गोल शेप यहाँ पे मैं बना रही हूँ चीला के टाइप पे।
आप इसमें डाल दें। बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं, एक तरह से आप इसे बनाएं और अलट पलट करके हमें इसे ब्राउन कलर करके तैयार कर लेना है जब तक ये ब्राउन कलर का ना हो जाए। बहुत ही आसान है इसे बनाना और बहुत ही टेस्टी लगता है ये। आप इसे बहुत कम तेल में भी बना सकते हैं, बट अगर आप इसमें थोड़ा सा ज़्यादा तेल डालेंगे तो ये बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होगा।
दो मिनट लगा इसे फ्राई करने में। दो मिनट में हेल्दी टेस्टी क्रिस्पी सा नाश्ता बन के तैयार है। बस इसे छान कर हम एक प्लेट में रख लेंगे।
तो पाँच से दस मिनट में आपका क्रिस्पी टेस्टी हेल्दी नाश्ता बन के तैयार है। रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। मिलती हुई एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.